Hello students, myself Abhishek Agarwal और स्वागत करता हूं आपका आप ही के चैनल Magnet Brains पर। class 12th chemistry का फोर्थ चैप्टर जो हम लोग देख रहे हैं, फिजिकल केमिस्ट्री का जो फोर्थ चैप्टर माना जाता है जिसका नाम है surface chemistry, जिसको बहुत डिटेल में अभी तक हम देख चुके हैं, जिसमें कोलॉइडल के बारे में हम लोग बात कर रहे थे और प्रॉपर्टीज ऑफ Colloids को बहुत अच्छे से जान चुके हैं कि कोलॉइड के पास डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज होती है। अब बच्चों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे प्यूरिफिकेशन ऑफ कोलॉइड, मतलब अगर तुम्हें कोलॉइड को प्यूरिफाई करना है तो किन किन मेथड से आप Colloids को प्यूरिफाई कर सकते हो। What are the different methods Jin method से आप Colloids को प्यूरिफाई कर सकते हो। That will be called as purification of colloid. अब आप सोचोगे सर कोलॉइड में गंदगी का आई कहां से, मतलब कोलॉइड तो प्योर ही होगा ना, मतलब अगर आपको प्यूरिफाई करना है तो कुछ इंप्योरिटी तो होनी चाहिए, तो कोलॉइड में ऐसी क्या इंप्योरिटी है, वो तो खुद ही एक इंप्योरिटी से बनी हुई चीज है, मतलब वो तो खुद ही एक मिक्सचर है। क्योंकि जैसे मडी वाटर आप बोलते हो, अब मडी वाटर को क्यों साफ करना सर, वो तो पहले से ही गंदा है, उसको क्यों प्यूरिफाई करना। मेरी बात समझ में आ रही है? जैसे आप बोलते हो कोलॉइड को एटमॉस्फेरिक एयर जिसमें डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, तो डस्ट पार्टिकल्स होंगे तो वो कोलॉइड सोल्यूशन होगा। अब ये थोड़ी ना कि उसमें से डस्ट पार्टिकल निकाल दो तो फिर काय का कोलॉइड सोल्यूशन, मतलब तुम प्यूरिफाई नहीं कर रहे, फिर तो तुम डिस्पर्स्ड फेस और डिस्पर्जन मीडियम को अलग कर रहे हो, तो फिर काय का आपका कोलॉइडल सॉल्यूशन। तो अब इसका मतलब समझना प्यूरिफिकेशन का मतलब क्या है। जब बच्चों हम कोलॉइडल सॉल्यूशन की बात करते हैं तो कोलॉइडल सॉल्यूशन में कभी-कभी हमारे क्रिस्टलॉइड्स आ जाते हैं। अब तुम बोलोगे सर ये क्या होता है? सिंपल शब्दों में कुछ सॉल्युबल सॉल्ट्स जो कोलॉइडल सॉल्यूशन में डिसॉल्व रहेंगे उनको हम क्रिस्टलॉइड्स बोलते हैं। और अगर आपको सिंपल शब्दों में इसको और सिंपल शब्दों में जानना है तो आप इसको इलेक्ट्रोलाइट का नाम दे सकते हो। मतलब ये क्या है? ये है सिंपल इलेक्ट्रोलाइट्स जो आपके कहां होते हैं, किसी भी कोलॉइडल सॉल्यूशन के साथ डिसॉल्व रहते हैं। अब आप चाहते हो कि उस सॉल्युबल सॉल्ट को निकाल ले, उस इलेक्ट्रोलाइट को निकाल ले, उस क्रिस्टलॉइड को निकाल ले और कोलॉइडल सॉल्यूशन को प्योर कोलॉइडल सॉल्यूशन ही बना रहने दे। मतलब एक्चुअली जो आपके सामने मिक्सचर है वो क्या है? वो कोलॉइडल सॉल्यूशन और ट्रू सॉल्यूशन दोनों का कॉम्बिनेशन है, वो दोनों का मिक्सचर है। और अब आप चाहते हो कि सर ट्रू सॉल्यूशन का पार्ट जो है उसमें से हट जाए, यानी कि जो सॉल्युबल सॉल्ट्स हैं या जो इलेक्ट्रोलाइट उसके अंदर है या जो जो उसके अंदर सॉल्युबल सॉल्ट बनकर बैठे हुए, क्रिस्टलॉइड्स बनकर बैठे हुए हैं, आप उनको निकाल लो और कोलॉइडल सॉल्यूशन प्योर फॉर्म में आ जाए, तो उसके लिए जो मेथड आप करोगे that will be considered as purification of colloid, that is called as purification of colloid. कई बच्चे इसको मिस इंटरप्रेट करते हैं, कई बच्चे सोचते हैं कि सर डिस्पर्स्ड फेस को अलग कर दो डिस्पर्जन मीडियम से तो ये प्यूरिफिकेशन होगा। भाई ये तो कोलॉइड का खत्म हो गया है, तो फिर कोलॉइड जो कोलॉइडल प्रॉपर्टीज है वो सब खत्म हो जाएंगी, क्योंकि कोलॉइडल कोलॉइड तब रहता है जब डिस्पर्स फेस और डिस्पर्जन मीडियम साथ में रहेंगे, तो उनको साथ में ही रखना है।
लेकिन उसके अलावा अगर कोई सॉल्युबल सॉल्ट है, कोई इलेक्ट्रोलाइट है जिसको आप क्रिस्टल क्रिस्टलॉइड बोलते हो, अगर वो है तो उसको निकाल लो, that is called purification of crystalloid colloidal solutions. Clear हो गया? अब इसमें कितनी मेथड होती है? बेसिकली तीन मेथड है। एक है डायलिसिस, एक और डायलिसिस का पार्ट है which is called electrodialysis, और एक है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन प्रोसेस। ये तीन प्रोसेस से आप कोलॉइड को क्या करते हो, प्यूरिफाई करते हो। तीन प्रोसेस वो है जो कोलॉइड को आपको क्रिस्टलॉइड से अलग करने में मदद करती है या कोई सॉल्युबल सॉल्ट से अलग करने में मदद करती है। आइए डिस्कस करते हैं। तो यहां पर हम लोग इसके बाद आगे बात करते हैं। सबसे पहले प्रोसेस डिस्कस करते हैं जो कि है डायलिसिस। आपको पता है डायलिसिस हमारे बॉडी का भी हो सकता है, हमारे ब्लड जो है बॉडी के अंदर, वो ब्लड का भी आप डायलिसिस करते हो। जब एक्यूट किडनी इंजरी हो जाती है या जब किडनी फेल हो जाती है या किडनी को ट्रांसप्लांट करना होता है तो फिर ह्यूमन बॉडीज को डायलिसिस पर रखा जाता है। डायलाइजर करके एक मशीन होती है, उस पर रखा जाता है जिसके थ्रू ब्लड को प्यूरिफाई किया जाता है। एक बात बता दें, ब्लड जो है वो अपना कोलॉइडल सोल्यूशन है। क्यों ब्लड आपका कोलॉइडल सोल्यूशन है? क्योंकि उसके अंदर हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है और हमने ये चीज देख ली थी कि it's a negatively charged colloid, तो वो नेगेटिवली चार्ज्ड कोलॉइड आपका जो रहेगा वो ब्लड रहेगा। अब आप उस ब्लड को भी क्या करते हो, कोलॉइडल सोल्यूशन को, कि उसके अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं कई बार वो इंबैलेंस हो जाते हैं, मतलब कई बार वो इलेक्ट्रोलाइट्स की मात्रा आपके जो वाटर सॉल्वेंट बॉडी के अंदर है उसके साथ इक्विलिब्रियम में नहीं होती। तो डायलाइजर जो है जिसके थ्रू डायलिसिस प्रोसेस की जाएगी, उसका यह काम होता है कि जो आपकी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट है, यानी कि जो आपकी बॉडी में सॉल्युबल सॉल्ट्स हैं, वो आपकी बॉडी के सॉल्वेंट के साथ इक्विलिब्रियम में मेंटेन करें। और इस दौरान कई बार होता है कि इलेक्ट्रोलाइट जो है, जो आयंस हैं, जो सॉल्ट डिसॉल्व्ड है, उनकी मात्रा बहुत ज्यादा होती है बॉडी में, तो उनको उससे निकालना पड़ेगा आपको, उससे उनको बाहर निकालना पड़ेगा आपको, मतलब वो इलेक्ट्रोलाइट को आपको निकालना पड़ेगा फ्रॉम द ब्लड सोल्यूशन जो कि कोलॉइडल सोल्यूशन है। तो वो डायलिसिस प्रोसेस से किया जाता है और मशीन को कहते हैं डायलाइजर। अब मैं आपको बताता हूं वैसे डायलिसिस का बेसिक कंसेप्ट क्या है, बेसिक प्रिंसिपल क्या है। तो देखो, it is a process of removing a dissolved substance, ये वो डिसॉल्व्ड सब्सटेंस है जो इलेक्ट्रोलाइट के रूप में होगा, फ्रॉम अ कोलॉइडल सोल्यूशन, जो कोलॉइडल सोल्यूशन में से आपको निकालना होगा, by diffusion through a suitable membrane in an apparatus called dialyser. और इसमें जो प्रिंसिपल इन्वॉल्व होगा जिससे वो इलेक्ट्रोलाइट्स निकल जाएंगे, वो होगा डिफ्यूजन प्रोसेस। डिफ्यूजन आपको पता है सिंपल, किसी भी चीज का मूवमेंट होना, किसी भी पर्टिकुलर पार्टिकल्स का मूवमेंट होना from the region of their high concentration to the region of their low concentration. मतलब उस जगह से वो भागेंगे जहां पर उनकी मात्रा ज्यादा है और उस जगह पर जाएंगे जहां उनकी मात्रा कम है।
ये आपको एक डायग्राम से बताने की कोशिश की गई है कि डायलिसिस प्रोसेस वर्क कैसे करता है। तो देखो, आपका एक कंटेनर है जिसमें आपने बाहर एक प्योर पानी भर रखा है, उसके अंदर आपने एक, एक सिंपल सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन का एक कंटेनर ले रखा है। मतलब ये जो अंदर भर रखा है आपने, जो आपको दिख रहा है एक बॉटल टाइप का, वो एक्चुअली सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की एक कोई बैग है। ये बेसिकली एक बैग होता है और इसकी जो वॉल्स होती हैं they are semi permeable membrane. Semi permeable membrane मतलब आप समझ गए, ऐसी मेम्ब्रेन जो ऑर्गेनिक चीजों से बनी हो और दूसरी बात जिसके अंदर छोटे-छोटे से पोर्स हो जिसमें कोई पर्टिकुलर पार्टिकल मूव कर सके, प्रिसाइसली सॉल्वेंट पार्टिकल। ठीक है, तो इसके अंदर हम वो कोलॉइडल सॉल्यूशन भर देंगे, इस, अ, बैग के अंदर वो कोलॉइडल सॉल्यूशन भर देंगे जिसको तुम्हें प्योर करना है। तो इसके अंदर कोलॉइडल सॉल्यूशन भर जाएगा, that is the sol particles. And this sol particles also contain certain crystalloids. तो आपको जो येलो कलर के छोटे-छोटे पार्टिकल्स दिख रहे हैं, दे आर क्रिस्टलॉइड्स, मतलब ये वो डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स हैं या वो ये इलेक्ट्रोलाइट है जो इस कोलॉइडल सॉल्यूशन के साथ मिक्स है। और यहीं पर ये जो क्रिस्टलॉइड्स हैं, यही क्रिस्टलॉइड्स हमारी इंप्योरिटी को बता रहे हैं कि ये इंप्योर कोलॉइडल सॉल्यूशन है। तो हम चाहते हैं क्रिस्टलॉइड बाहर आ जाए। तो क्या होगा, चूँकि क्रिस्टलॉइड का जो साइज होगा पार्टिकल का वो ट्रू सॉल्यूशन के साइज के बराबर होगा, क्योंकि ट्रू सॉल्यूशन के ही पार्ट है, इलेक्ट्रोलाइट जो है ट्रू सॉल्यूशन ही फॉर्म करता है, तो इसका जो साइज होगा वो ट्रू सॉल्यूशन के रेंज का होगा। तो वो इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ये जो ब्लैडर दिख रहे हैं, एनिमल ब्लैडर है या जो भी है आपका ये बैग, जिस किसी भी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से बनाओ, उसमें से ये सारे क्रिस्टलॉइड्स बाहर निकल जाएँगे। कोलॉइडल पार्टिकल नहीं निकलेंगे, क्योंकि कोलॉइडल पार्टिकल का जो साइज है वो बड़ा साइज है, तो कोलॉइडल पार्टिकल आपका बाहर नहीं निकलेगा, लेकिन जो बाहर निकलेगा वो क्रिस्टलॉइड आपका बाहर निकलेगा। तो वो क्रिस्टलॉइड जैसे ही बाहर निकलेगा, तो जैसे ही हम लोग देखेंगे तो वाटर जो होता जाएगा वो आपका वाटर और क्रिस्टलॉइड, यहां से हम वाटर सर्कुलेट कराते जाएँगे और वाटर प्लस क्रिस्टलॉइड को यहां से बाहर निकालते जाएँगे। This is a membrane which is called a dialysing membrane, which is basically a semi permeable membrane. So देखो, a bag of suitable membrane like animal bladder, a bag of suitable membrane like animal bladder और पर्चमेंट पेपर और सेलोफेन शीट, ये सारी चीजें जो हैं ये आपके वही, अ, जो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होती है, बेसिकली जो मेम्ब्रेन होती है जिसके थ्रू आप क्रिस्टलॉइड्स को निकाल सकते हो बाहर, उसको बनाने के लिए काम आती है, उस वो मेम्ब्रेन बनाने के लिए काम आती है। Containing the colloidal solution is suspended in a vessel through which fresh water is flowing continuously. ये एक वेसल में रखा है इस ब्लैडर को जिसके अंदर कोलॉइडल सॉल्यूशन है, इंप्योर कोलॉइडल सॉल्यूशन है, और वाटर को कंटिन्यूअसली हम क्या करते जा रहे हैं, फ्लो करते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि नया आपका क्रिस्टलॉइड आएगा बाहर, तो अगर वहाँ पानी आप चेंज नहीं करोगे तो क्या होगा, एक टाइम आएगा जब बाहर, जब बाहर जो क्रिस्टलॉइड है उसका कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाएगा, तो फिर अंदर से बाहर की तरफ क्रिस्टलॉइड मूव नहीं करेंगे, फिर बाहर से वापस अंदर की तरफ मूव कर जाएंगे। मेरी बात समझ में आ रही है? क्योंकि ये प्रोसेस डिफ्यूजन जो है बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। डिफ्यूजन सिंपल कहता है भैया क्रिस्टलॉइड वहां से भागेंगे जहां उनकी मात्रा ज्यादा है और वहां पर भागेंगे जहां उनकी मात्रा कम है। तो ज्यादा मात्रा जहां से, जहां पर है वहां से निकलेंगे और कम मात्रा जहां पर है वहां पर जाएंगे क्रिस्टलॉइड। तो अभी इस बैग के अंदर ज्यादा मात्रा है और बैग के बाहर जो वेसल है जिसमें पानी भरा हुआ है उसमें मात्रा कम है, तो सारे क्रिस्टलॉइड बाहर की तरफ मूव करेंगे। लेकिन फिर ये पानी को चेंज करना, पानी विद क्रिस्टलॉइड निकालना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप नहीं निकालोगे तो बाहर एक टाइम आएगा जब क्रिस्टलॉइड की संख्या निकल निकल कर ज्यादा हो जाएगी, बाहर की साइड ज्यादा हो जाएगी और अंदर ब्लैडर में जो बैग बना रखा है उसमें कम हो जाएगी, तो वापस से क्रिस्टलॉइड अंदर चला जाएगा। वो आपको नहीं करना है, इसलिए आपको लगातार पानी जो है वो बदलते रहना पड़ेगा। जो वाटर क्रिस्टलॉइड लेकर निकल जाएगा और फ्रेश वाटर फिर से वहां से इनलेट से आप वापस उसके अंदर रखोगे। क्लियर हो गया? तो ये एक प्रोसेस है। अभी इसमें और बात करते हैं, तो पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, फिर हम लोग इसके बाद और बात करते हैं। स्क्रीनशॉट लो आप। So now the molecules and ions diffuse through membrane into the outer water and pure colloidal solution is left behind. तो जो भी क्रिस्टलॉइड है, जो भी उसके मॉलिक्यूल्स होंगे या आयंस होंगे, क्योंकि वो इलेक्ट्रोलाइट होगा, वो क्या होगा, इस एनिमल, इस ब्लैडर से सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के बैक से बाहर आ जाएगा। और जो कोलॉइडल पार्टिकल्स हैं, डिस्पर्स फेस के पार्टिकल्स हैं, उनका साइज बड़ा होने के कारण, किससे बड़ा होने के कारण, क्रिस्टलॉइड के पार्टिकल के साइज के मुकाबले, उस क्रिस्टलॉइड के पार्टिकल के साइज के मुकाबले कोलॉइडल सॉल्यूशन का चूंकि पार्टिकल का साइज बड़ा है तो वो इसी बैग के अंदर रह जाएगा, वो बाहर नहीं आ पाएगा, वो इसी बैग के अंदर रह जाएगा। इस प्रोसेस को, for example blood is a negatively charged colloid and it may be purified by dialysis. So this is how the process of dialysis work. तो ये डायलिसिस की प्रोसेस है और जो ब्लड है वो नेगेटिवली चार्ज कोलॉइड है और ब्लड को भी हम इसी प्रकार डायलिसिस करते हैं। बस उसमें जो ब्लैडर होता है ये, ये ऐसा अरेंजमेंट नहीं होता है, उसमें एक डायलाइजर करके एक मशीन आती है जो आपकी बॉडी में, आपके बॉडी पर उस पर अप्लाई की जाती है और उसके बाद आपके ब्लड को प्यूरिफाई किया जाता है। क्लियर हो गया? लेकिन ये तभी होता है जब किडनी की फंक्शनिंग सही नहीं होती, अदरवाइज किडनी का ही ये फंक्शन है कि आपकी बॉडी में जो इलेक्ट्रोलाइट है और जो ब्लड है, कोलॉइडल सॉल्यूशन है या जो सॉल्वेंट आपके बॉडी के अंदर है, उनके सबके बीच में इक्विलिब्रियम मेंटेन करे। ये किडनी की वर्किंग होती है। तो किडनी की यही प्यूरिफिकेशन की वर्किंग है। But in artificial cases if kidney doesn't work properly तो आप डायलिसिस प्रोसेस पर जा सकते हो। क्लियर हो गया? एक और बात, डायलिसिस प्रोसेस पर जो नॉर्मल लाइफ देखी गई है वो 15 से 20 साल तक की लाइफ हो सकती है। मतलब अगर एक ह्यूमन बीइंग को डायलिसिस पे रखा गया तो 15-20 साल तक लाइफ जी लेता है, but there are few cases जिसमें वो 20 साल के ऊपर भी लाइफ जिए। क्लियर हो गया? But again it's a very good, uh, development in the science, in the medical science specifically. जब किडनी फेल हो जाती है तो ये डायलिसिस प्रोसेस बहुत काम की होती है। स्क्रीनशॉट लेंगे, इसके बाद हम लोग इसी के बाद और बात करेंगे। अब इससे जुड़ा हुआ एक और कंसेप्ट आएगा इलेक्ट्रोडायलिसिस, उसके लिए देखते हैं, पहले स्क्रीनशॉट लो। नाउ इलेक्ट्रोडायलिसिस, जैसा कि नाम से समझ में आ रहा होगा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी का इस्तेमाल करके डायलिसिस कर दो तो इलेक्ट्रोडायलिसिस होगा। अब देखो मेरी बात, यह जरूरी क्यों है? जो डायलिसिस प्रोसेस है जिसमें कोई क्रिस्टलॉइड के पार्टिकल्स उस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन यानी कि उस ब्लैडर या उस बैग से बाहर आएंगे थ्रू सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, तो ये प्रोसेस जो होगी बड़ी स्लो प्रोसेस होती है, मतलब ये बहुत तेजी में नहीं होती, आराम आराम से क्रिस्टलॉइड होता है, बाहर निकलता है, आराम आराम से वो लोग बाहर जाते हैं। अब आप चाहते हो कि तेज हो ये प्रोसेस, तो आप क्या कर सकते हो, आप एक एक्सटर्नल फील्ड लगा सकते हो। कौन सी फील्ड? Electrical field. और under the influence of electrical field वो जो क्रिस्टलॉइड होगा वो तेजी में बाहर चला जाएगा। कैसे जाएगा, मेरी बात को समझना। In this method an electric field is applied across the bag of suitable membrane. Across the bag मतलब वही बैग जो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन जिसकी वॉल्स है, जिस बैग में आप कोलॉइडल सॉल्यूशन जो इंप्योर फॉर्म में होगा वो भर के रखोगे, उस बैग के अक्रॉस आप क्या कर सकते हो, इलेक्ट्रिकल फील्ड अप्लाई कर सकते हो, इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर सकते हो, which contains the sol with the help of two electrodes. तो इसके में आपको करना कुछ नहीं, दो इलेक्ट्रोड्स लगानी है। तो आप यहां पर दो इलेक्ट्रोड्स लगा सकते हो सिंपल, या इसके अंदर और प्रोसेस में यहां पर कहीं लगानी, लगाना है आपको, तो ये आप दो इलेक्ट्रोड्स यहां पर लगा सकते हो। तो ये एक हो गया, ये दूसरा हो गया, ठीक है। और इसको आपने बैटरी से positive negative positive negative battery से कनेक्ट कर दिया, तो this will be positive and this will be negative, ठीक है। अब यहां पर देखना, ये आपने इलेक्ट्रिक फील्ड्स लगा दी इस पर, प्लस ये माइनस, ठीक है। It is applicable only when one type of electrolyte is present as impurity in the colloid. और ये मेथड कब अप्लाई करोगे? जब सिर्फ एक ही टाइप का इलेक्ट्रोलाइट प्रेजेंट होगा किसी भी कोलॉइडल सॉल्यूशन के साथ। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि वहां पर एक से ज्यादा इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशंस होंगे, सिर्फ एक ही इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन वहां पर होना चाहिए। अब क्या होगा, क्योंकि वो जो इलेक्ट्रोलाइट्स होंगे उनके ऊपर चार्जेस होंगे, मतलब वो जो इलेक्ट्रोलाइट्स होंगे वो बेसिकली सॉल्युबल सॉल्ट्स होते हैं और सॉल्ट्स के पास आयंस होते हैं, कैटायन और एनायन। तो जैसी इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी तो वो उनका जो मूवमेंट जो पहले से ही डिफ्यूजन के थ्रू हो रहा था वो मूवमेंट और तेज हो जाएगा, और जैसे ही वो मूवमेंट तेज होगा तो जैसे ही इलेक्ट्रोलाइट्स जो होंगे वो जल्दी से उस बैग के बाहर आ जाएंगे सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू, और बाहर निकलकर वाटर प्लस क्रिस्टलॉइड के आउटलेट से वो निकल जाएंगे। जो कोलॉइडल सॉल्यूशन होगा वो इसी बैग में रह जाएगा। बस ये प्रोसेस क्या होगी, ये स्पीड अप कर देगी। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी यहां क्या करने वाली है, इस प्रोसेस को स्पीड अप कर देगी। तो जो प्रोसेस डिफ्यूजन का चल रहा था वो डिफ्यूजन की प्रोसेस में तेजी आ जाएगी और इस प्रोसेस को इलेक्ट्रोडायलिसिस बोलते हैं।
क्लियर हुआ? आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, इसके बाद फिर हम लोग इस पे और आगे बात करते हैं। स्क्रीनशॉट लो। Now the next process is ultrafiltration. Ultrafiltration की प्रोसेस है जो बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। ये भी प्रोसेस जो आती है ये क्रिस्टलॉइड को या किसी सॉल्युबल सॉल्ट को या आपके इलेक्ट्रोलाइट को कोलॉइडल सॉल्यूशन में से निकालने का काम करती है। But the process is called ultrafiltration. अब अल्ट्राफिल्ट्रेशन मतलब फिल्ट्रेशन का भी फाइनेस्ट फॉर्म। अल्ट्रा वर्ड हम कहां यूज करते हैं? जब इंटेंसिटी उस चीज की बहुत ज्यादा हो। कहते हैं ना यार, बहुत माइक्रोस्कोप देख सकता है एक छोटे साइज के पार्टिकल को, तो अल्ट्रा माइक्रोस्कोप उससे भी छोटे पार्टिकल साइज के पार्टिकल को देख सकता है। अल्ट्रा वर्ड हम इसलिए यूज करते हैं। अब फिल्ट्रेशन और अल्ट्रा फिल्ट्रेशन का कंसेप्ट क्या है? फिल्ट्रेशन आपको पता है कि सिंपल किसी भी चीज को फिल्टर कर देना जिसके अंदर अगर इंप्योरिटी, इंप्योर पार्टिकल्स हैं, इंप्योरिटीज के पार्टिकल्स हैं जिनका साइज रेलिवेंट है, सिग्निफिकेंट साइज के पार्टिकल्स हैं, तो वो एक फिल्टर पेपर से सेपरेट कर सकते हैं, क्योंकि फिल्टर पेपर का अपना एक पोर होता है, अपना एक साइज होता है। लेकिन अगर बहुत छोटे पार्टिकल हुए वो, तो प्रॉब्लम क्या आती है बच्चों, वो फिल्टर पेपर से सेपरेट नहीं हो सकते। और जो मैं कोलॉइडल सॉल्यूशन की बात कर रहा हूं, उस कोलॉइडल सॉल्यूशन में जो क्रिस्टलॉइड होगा उसका जो पार्टिकल साइज होगा वो कोलॉइडल के भी पार्टिकल साइज से बहुत छोटा होगा, क्योंकि मैं आपको यह बात पहले बता चुका हूं, यह बात मैं बता चुका हूं कि क्रिस्टलॉइड जो होंगे वो ट्रू सॉल्यूशन के साइज के रेंज में होते हैं। तो मतलब जो क्रिस्टलॉइड है उनका पार्टिकल साइज बहुत छोटा है, कोलॉइडल सॉल्यूशन के पार्टिकल साइज से भी छोटा है, डिस्पर्स फेज के पार्टिकल साइज से भी छोटा है। अब आप क्या करोगे, एक नॉर्मल अगर फिल्टर लेते हो, नॉर्मल फिल्टर लेते हो तो उससे वो तो पास हो जाएंगे, उनको तो होना भी है क्रिस्टलॉइड को, लेकिन कोलॉइडल सॉल्यूशन के पार्टिकल भी पास हो जाएंगे, क्योंकि कोलॉइडल सॉल्यूशन का भी पार्टिकल जो है फिल्टर पेपर से निकल जाता है। अब आप चाहते हो उस फिल्टर पेपर को जो पोर्स हैं उस पोर्स को और छोटा कर दो। क्यों आप चाहते हो? आप इतना छोटा करना चाहते हो कि ट्रू सॉल्यूशन जो क्रिस्टलॉइड है उसके पार्टिकल्स निकल जाए, लेकिन कोलॉइडल पार्टिकल्स जो डिस्पर्स्ड फेज के पार्टिकल्स है वो ना निकले। नॉर्मल फिल्टर पेपर होता तो दोनों ही निकल जाते, तो फिर काय का सेपरेशन होता, कोई फिल्ट्रेशन नहीं होती। आप चाहते हो कोलॉइडल जो है वो पार्टिकल ना निकले, लेकिन क्रिस्टलॉइड के जो पार्टिकल है वो निकल जाए। अब इसके लिए आपको जो पोर साइज होगा फिल्टर पेपर पे उसको थोड़ा सा बंद करना होगा, उस पोर साइज को थोड़ा सा छोटा करना होगा। और चिंता क्रिस्टलॉइड के निकलने की नहीं है, क्रिस्टलॉइड के तो पार्टिकल इतने छोटे वो तो निकल जाएंगे, चिंता कोलॉइडल सॉल्यूशन के पार्टिकल को रोकने की है कि ये रोकेंगे कि नहीं रोकेंगे।
क्योंकि इनका साइज क्रिस्टलॉइड, अ, से तो बड़ा है कोलॉइडल पार्टिकल का, लेकिन इतना भी बड़ा नहीं है कि फिल्टर पेपर से रुक जाए। तो फिल्टर पेपर के साइज को छोटा करना पड़ेगा, मतलब फिल्टर पेपर को फिल्ट्रेशन प्रोसेस को बनाना पड़ेगा अल्ट्रा फिल्ट्रेशन प्रोसेस, और फिल्टर पेपर को बनाना पड़ेगा अल्ट्रा फिल्टर पेपर, मतलब और छोटे पोर साइज का फिल्टर पेपर। तो उसको बोल दोगे अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। अब वो कैसे बनाओगे? ऐसा नहीं कि अल्ट्रा फिल्टर पेपर मिलता है, या आप बना भी सकते हो। कैसे बनाओगे देखो यहां पर। It is the process of separating the colloidal particles from the solvent and soluble salts by passing colloid through an ultra filter paper. तो कोलॉइड को जैसे ही आप अल्ट्रा फिल्टर पेपर से पास करोगे तो जो क्रिस्टलॉइड होंगे या जो सॉल्युबल सॉल्ट्स होंगे या जो सॉल्वेंट होगा वो सब नीचे चला जाएगा, और जो कोलॉइडल पार्टिकल होंगे वो ऊपर रह जाएंगे। अच्छा, इसमें डिस्पर्जन मीडियम भी नीचे चला जाएगा। डिस्पर्जन मीडियम को भी अल्ट्रा फिल्टर पेपर नहीं रोकेगा। अल्ट्रा फिल्टर पेपर सिर्फ किसको रोकेगा? कोलॉइड के डिस्पर्स्ड फेस के पार्टिकल को। कोई बात नहीं, डिस्पर्स फेस के पार्टिकल हमें मिल जाएंगे, उसमें हमारे क्रिस्टलॉइड भी नीचे चलेगा, इलेक्ट्रोलाइट भी सब नीचे चला गया। ये डिस्पर्स फेस के पार्टिकल को हम डिस्पर्जन मीडियम में, फ्रेश डिस्पर्जन मीडियम में मिला देंगे, फ्रेश डिस्पर्जन मीडियम में मिला देंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है। समझो मेरी बात कैसे। अब सवाल यह कि अल्ट्रा फिल्टर पेपर बनेगा कैसे? मुद्दा यह नहीं है कि ये इसके बाद क्या होगा, मुद्दा यह कि अल्ट्रा फिल्टर पेपर बनेगा कैसे। ये मार्केट में नहीं मिलता, मार्केट में मिलेगा फिल्टर पेपर। तो अल्ट्रा फिल्टर पेपर कैसे बनेगा पहले उसको देख लो। An ultra filter paper is prepared by soaking the filter paper in a collodion solution which is a 4% solution of nitrocellulose in a mixture of alcohol and ether. तो नाइट्रोसेलुलोज 4% अगर आप लो in a mixture of alcohol and ether, उसमें कुछ देर तक फिल्टर पेपर को भिगा कर रखो। मार्केट से लाओ फिल्टर पेपर, 4% nitrocellulose along with alcohol and ether, ये एक सोल्यूशन होगा जिसमें आप वो फिल्टर पेपर को डुबा कर रखना ताकि फिल्टर पेपर कुछ वो सोल्यूशन सोख ले। बाहर निकालना, ड्राई करना, hardened by formaldehyde, it will be hardened by formaldehyde and then finally drying it. तो जैसी फाइनली उसको आप ड्राई करोगे, जैसी उसको सुखाओगे, तो उसके छोटे-छोटे जो पोर्स थे पहले से वो और छोटे हो जाएंगे, और अब इतने छोटे हो जाएंगे कि जो डिस्पर्स्ड फेस के पार्टिकल हैं जो कि रिलेटिवली बड़े साइज के होते हैं वो रुक जाएंगे, मतलब वो उस पोर से पास नहीं होंगे। लेकिन डिस्पर्जन मीडियम पास हो जाएगा, इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन के अंदर जो सॉल्युबल सॉल्ट्स हैं पास हो जाएंगे, या कह लो क्रिस्टलॉइड जो है वो पास हो जाएंगे, सिर्फ डिस्पर्जन मीडियम रुकेगा। क्या किया, सिंपल फिल्टर पेपर लाए, एक सोल्यूशन बनाया जिसमें 4% नाइट्रोसेल्यूलोज रखा along with alcohol and ether, और इसको हार्डन किया फॉर्मल्डिहाइड से, क्योंकि वो गल जाएगा तो आपको उसको हार्ड करना पड़ेगा पेपर को। इतनी देर तक सोल्यूशन में भिगा कर रखोगे तो वो गल जाएगा, तो आपको उसको हार्ड करना पड़ेगा, which can be done by formaldehyde. और फिर फाइनली सुखाओगे तो वो एक अल्ट्रा फिल्टर पेपर होगा, क्योंकि उसके पोर्स के साइज बहुत छोटे हो जाएंगे।
जिसमें डिस्पर्स्ड फेज के पार्टिकल पास नहीं होंगे, बाकी सब दुनियादारी की चीजें पास हो जाएंगी। ठीक है, अब इसके बाद अल्ट्रा फिल्ट्रेशन जो होगा वो बहुत ही स्लो प्रोसेस होगा, लेकिन तो आपके डिस्पर्स फेज के पार्टिकल्स तो निकल गए, सॉरी डिस्पर्स फेज के पार्टिकल्स रुक गए, बाकी सारी दुनियादारी चीज के सारी डिस्पर्जन मीडियम, इलेक्ट्रोलाइट, क्रिस्टलॉइड ये सब निकल गए, लेकिन सिर्फ डिस्पर्स फेज के पार्टिकल रह गए। हालांकि ये प्रोसेस बड़ी स्लो होगी, इसको आप तेज कर सकते हो बाय अप्लाइंग अ प्रेशर और suction which is which is used to speed up the process. तो प्रेशर या सक्शन आप लगाकर इस प्रोसेस को स्पीड अप कर सकते हो। उसके बाद the colloidal particles collected on the ultrafilter paper are stirred with fresh dispersion medium. उसके बाद जो फिल्टर अल्ट्रा फिल्टर पेपर पर जो आपको डिस्पर्स फेज के पार्टिकल मिलेंगे, आप उसको लेकर जाना, आप उसको लेकर जाना और उसको मिक्स कर देना किसी फ्रेश डिस्पर्जन मीडियम के साथ। डिस्पर्जन मीडियम तो कोई भी सॉल्वेंट हो सकता है, तो वो सॉल्वेंट के साथ आप उसको मिक्स कर देना ताकि आप वापस से कोलॉइडल सॉल्यूशन पा लो। लेकिन अब इस कोलॉइडल सॉल्यूशन में क्या खास बात है, ये प्योर कोलॉइडल सॉल्यूशन बन गया, जिसमें सिर्फ आपके डिस्पर्स फेज के पार्टिकल थे जो फिल्टर पेपर के ऊपर मिल गए थे, अल्ट्रा फिल्टर पेपर के ऊपर मिल गए थे, और आप फ्रेशली प्रिपेयर्ड आप डिस्पर्जन मीडियम लाए हो, उसके अंदर डिसॉल्व कर देना, आपका फ्रेश प्रिपेयर्ड कोलॉइडल सॉल्यूशन मिल जाएगा। अब इसके अंदर कोई इलेक्ट्रोलाइट नहीं है, कोई सॉल्युबल सॉल्ट नहीं है, कोई क्रिस्टलॉइड नहीं है। So it is finally stirred with fresh dispersion medium which is a solvent to get a pure colloid. So finally you will get a pure colloid. इस प्रोसेस को बोला जाता है कौन सी, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन प्रोसेस। याद रखना ये फिल्ट्रेशन का भी फिल्ट्रेशन है, एक तरीके से समझ लो। जैसे तुम चाय बनाते हो, कई लोग होंगे, मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना कितने लोग चाय बनाना जानते हैं। तो चाय अगर आप बनाओगे तो आप जब चाय बनने के बाद उसको फिल्टर करते हो तो एक छन्नी लगाते होगे ना, एक छन्नी लगाते हो तो फिल्टर करते होगे, तो चाय पत्ती ऊपर रह जाती है, मान लो वो डिस्पर्स फेस है, और बाकी सब चाय, शक्कर, मिल्क, वाटर जो उसमें मिला रखा होगा, सारी दुनियादारी की चीजें नीचे चली गई, वो चाय पत्ती तुमको उसके ऊपर मिल गई। लेकिन याद रखना यहां पर हम सिर्फ वो फिल्टर नहीं यूज कर रहे, हम एक, एक छलनी यूज नहीं कर रहे, हम दो छलनी यूज कर रहे हैं। कई बार होता है ना, कई बार आप देखना चाय की दुकान पर जाना, जो चाय स्टोर्स होती हैं वहां पर, टी स्टोर्स पर वो लोग क्या करते हैं, वो दो छन्नी लगाकर भी चाय को कभी-कभी छानते हैं। कभी देखना वो दो छन्नी लगाना मतलब उसका फिल्ट्रेशन का भी फिल्ट्रेशन कर रहे हैं, that is called ultra filter, ultra filtration. तो यहां पर भी हमने अल्ट्रा फिल्टर पेपर बनाया और वो जो हमको ऊपर पार्टिकल मिल गया वो कोलॉइडल पार्टिकल है, मेनली डिस्पर्स फेस का पार्टिकल है, जिसको डिस्पर्जन मीडियम के साथ मिलाकर हम colloidal solution, freshly fresh colloidal solution बना सकते हैं, बिल्कुल प्योरेस्ट फॉर्म का। क्लियर हो गया? ये था तीन मेथड, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, इससे पहले इलेक्ट्रोडायलिसिस और सबसे पहले डायलिसिस। हालांकि डायलिसिस और इलेक्ट्रोडायलिसिस एक ही मेथड है, बस उसको स्पीड अप कर देते बाय द इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी की मदद से वो और स्पीड अप हो जाती है प्रोसेस। बट ये थी तीन मेथड जो कि हमारे कोलॉइडल सॉल्यूशन को प्योर करने में मदद करती है। जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर मैं वीडियो कंक्लूड करता हूं। स्क्रीनशॉट लीजिए आप।
क्लियर हो गया स्टूडेंट? तो ये था हमारा वीडियो जिसपे हम लोगों ने देखा कि कैसे आप कोलॉइडल सॉल्यूशन को प्यूरिफाई कर सकते हो। जो कोलॉइडल सॉल्यूशन में क्रिस्टलॉइड्स आ जाते हैं, जो कोलॉइडल सॉल्यूशन में सॉल्युबल सॉल्ट्स डिसॉल्व हो जाते हैं, जो सॉल्ट्स सॉल्युबल हो जाते हैं, या जो कोलॉइडल सॉल्यूशन में इलेक्ट्रोलाइट्स डिसॉल्व हो जाते हैं, इन सबको आप कैसे प्यूरिफाई करते हो, ये वो मेथड थी जो कि purification of colloids पे थी। अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसमें होगा प्रोटेक्शन ऑफ कोलॉइड, की कोलॉइड को क्या आप बचा भी सकते हो। अब सवाल यह कि बचाना किससे, सारी बात करेंगे अगले वीडियो में। और जैसा कि आपको पता है Magnet Brains में क्लास फोर्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के हर सब्जेक्ट और हर चैप्टर से आपके पास अवेलेबल हैं, जिनको आप एक्सेस कर सकते हो magnet brains डॉट कॉम पर जाकर। वहां पर प्रॉपर प्लेलिस्ट बनी हुई है Magnet Brains पर, और वहीं से इनसे जुड़े हुए नोट्स को भी डाउनलोड कर सकते हो। Keep learning with Magnet Brains, stay connected, stay educated, take care.